नमस्कार साथियों हम राजस्ताने दिन के पुस्तक के बारे में बात कर रहे थे जिसमें कख्षा 9 की पुस्तक के बारे में बात कर रहे थे जिसमें अर्थ व्यवस्ता में अर्थ शास्त्रे में अर्थ व्यवस्ता के अध्या के बारे में बात कर रहे थे जो 16 होने वाला था दोस्तों ये पुस्त्के जो हैं वो कक्षा 6 से लगाकर कि कक्षा 12 की जो परमानी पुस्त्के हैं उनको हमने इसमें इस सेशन के अंतगत एड़ किया है ताकि आपके जो भी परतियों की परिक्षाओं आप देना चाह रहे हैं उनमें आपको कहीं पर भी अपना निराश नहीं होना पड़े प्रश्णों के उत्तर देते हुए ठीक है दोस्तों तो ये जो पुस्त्के हैं दोस्तों NCIT और RBSC की बहुत ही प्रमानिक पुस्त्के हैं तो आगामिक परतियों की परिक्षाओं में 100% जो प्रश्ण है वो आपको देखने को मिलेंगे अर्था दिये जो सीरीज है वो आपके लिए कि रामबान सिद्ध साबित होने वाली है तो चलिए शुरू करते हैं इस सेशन को इस पार्ट वाइस हम इसके बारें बात कर रहे है तो स्वतंत्र बाजार अर्थव्यवस्ता बाजार अर्थव्यवस्ता और मुक्त अर्थव्यवस्ता या स्वतंत्र उज्ध्यम वाली अर्थव्यवस्ता के नाम से जो है वो इसको जाना जाता है फिर बात करें 19 समय दों प्रश्ण के बारे में तो प्रश्ण आता है कि पुंजी वादि आर्थवश्टा कब अपने अस्तितों में आती है? पुंजी वादि जो अर्थवश्टा है वो अपने रियल अस्तितों में कब आती है? तो ये आती है 1660 से लगा करके 1820 के अंतरिकत आती है. तब यह आप याद रखना चाहो तो अपनी ओज्योगी क्रांती क जो है वो समय चल रहा था ओजोगी करांती जो हो रही थी न वो इसी काल में हो रही थी सतरा साथ से लगा करके अठारा सो बीस में जो है इसका प्रभाव देखने को मिल रहा था तो पुंजी वादी जो अर्थ वहसता है वो अपने अस्थितों में कब आती है 1760 से लगा करके 820 के समय फिर प्रश्ण आता है बिस्वा कि ऐसी आर्थिक प्रणाली जिसमें उत्पत्ति के सभी साधनों पर सरकार का स्वामित्व और नियंत्रन होता है उसे समाजवादी आर्थरवस्ता के नाम से जाना जाता है इसी आर्थिक प्रणाली जिसमें उत्पत्ति के सभी साधनों पर सरकार का स्वामित्व और नियंत्रन ठीक है स्वामित्व भी होना चाहिए और नियंत्रन भी होना चाहिए तो वो क्या कहलाता है समाजवादी आर्थरवस्ता इसी नाम के आदार पर उननों ने एक समाजवाज जेवाजी पार्टी का गठन किया है लेकिन वो इन नियमों का पारण नहीं करती है ना स्वामित्त और नियांत्रण इन दुनों पे काम नहीं करती है पार्टी चाहे कोई भी हो, चाहे विजे भी हो. तो कांग्रेस हो या किसी भी प्रगार के परिटी हो इस परेश टने तरीके से कह सकते हैं कि देश हित्तेश ही की क यह यह है क्योंकि इनकी एक आइडियोलोजी होती है इनको अपने प्रचार प्रशार में पैसे खर्च करने होते हैं ठीक है इसका जो वीडियो है ना प्रचार प्रशार में किस तरीके से वो इलेक्ट्रोल बॉल्ट के बारे में तो प्रदीप सरके द्वारा जो है वो अच्छे तरीके फिर प्रशना आता है important समाजवादी अर्थ व्यवस्ता को अन्य किस नाम से जानते हैं सुरी दोस्तों प्रशना आता है 22 थोड़ी तो तो आज बहुत नरम है तो ख्लास लेमा बहुत जरूर है कर्म प्रधान होता है दोस्तों चलिए 22 प्रशना आता है कि समाजवादी अर्थ व्यवस्ता को अन्य किस नाम से जाना जाता है तो समान अर्थ व्यवस्ता या कैंदर नियोजित अर्थ व्यवस्ता के नाम से जो ही से जाना जाता है इसे क्रम में बात करें 23 प्रश्णा की तो समाजवादी अर्थविवस्ता की शुरुआत कहां पर हुई थी तो रूस में होती है 1716 में ठीक है तो इसका अंसर कौन सा होगा रूस 1617 प्रश्णा आता है 24 प्रश्णा की आज भी किने देशों ने समाजवादी अर्थविवस्ता प्रणाली को अपना रखा है तो चीन और कोरिया जो है उन्होंने अर्थविवस्ता प्रणाली को अपना अपना रखा है दोस्तों तो उसे मिशित अर्थववस्ता के नाम से जाना जाता है भारती आर्थिक जिंतन में कितने पूरिशार्थों का विड़न मिलता है तो चार का मिलता है जिसमें धर्व, अर्थ, काम और मौक्ष का जो है वो प्रतिफल और अप्रतिमुक नाम देखने को मिलते हैं तो इस तरीके से हमने 27 प्रेश्टों के बारे मेहतों तरीके से बात की अपना अगला होगा सतर वाज्या जिसका नाम है भारतिय अर्थवस्ता में कृषी ठीके इसका क्या-क्या मेहतो है दोस्तों उसके बारे में बात करेंगे तो इंपोर्टन बहुत ही होने वाले हैं यदि आप पीडियेप राप्त करना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी जाएए और आज ही प्लेय स्टोर से डाउनलोट कीजिए हमारा एकेडमी एप ठीक है इसके स्टूडी एकेडमी एप उसके बाद आप जाकर के जो पीडियेप ह आज से प्रस्टर जो है वो एक्जाम में देखने को मिलेंगे तो चलिए दोस्तों शेशन को यहीं पर खतम करते हैं और मिलते हैं नेक्ष वीडियो में तब तक के लिए जय ही